Hi my YouTube family, आज मैं आप लोगों के साथ egg friedrice का रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस रेसिपी का शॉर्ट वीडियो भी मैंने शेयर किया था, बट शॉर्ट वीडियो में पूरा रेसिपी एक्सप्लेन नहीं कर पाती हूँ। अब सबसे पहले मैंने वन टीस्पून से भी कम ऑयल में दो अंडा को थोड़ा सॉल्ट डाल के फ्राई कर लिया। अंडा को ओवर कुक नहीं करना है। अभी अंडा को फ्राई करके अलग से रख देंगे। अब उसी पैन में मैंने ऑयल ऐड किया। मैं क्वांटिटी तीन चार जन के लिए बना रही हूँ, उसी हिसाब से सब कुछ ऐड कर लूँगी। ऑयल में मैंने चॉप किया हुआ garlic and ginger one tablespoon करके ऐड किया। इसका बस कच्चापन ख़त्म होने तक ही भूनना है। फिर मैंने यहाँ दो प्याज को चॉप करके ऐड किया। प्याज को भी ज़्यादा देर तक भूनना नहीं है। अब यहाँ मैं चॉप किया हुआ गाजर, उसके बाद चॉप किया हुआ कैप्सिकम और थोड़ा सा ग्रीन चिली यहाँ पे मैं ऐड करूँगी। अब मैं इसको अच्छे से प्याज और ऑयल के साथ मिक्स कर लूँगी और गैस का जो हीट है उसको मीडियम रखना है आप लोगों को। अब मैं इसमें नमक देने से पहले ही फिफ्टीन ट्वेंटी सेकेंड तक मैंने इसको कुक किया। उसके बाद ही यहाँ मैंने नमक यूज़ किया। इसमें मैंने स्वाद अनुसार नमक यूज़ किया और वन टेबलस्पून करीबन मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर पाउडर यूज़ किया और उसके बाद अच्छे से वन मिनट तक इसको कुक किया। अब जो मैंने फ्राई करके रखा हुआ था अंडा, उसको यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया। इसको भी अच्छे से आ, मिक्स कर लेंगे। इस टाइम में आपको गैस को मीडियम हीट में ही रखना है। अब यहाँ मैंने आ, कुक करके रखा हुआ राइस को ऐड करूँगी। इसमें मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में राइस यूज़ किया क्योंकि यहाँ मैंने तीन चार जन के लिए friedrice बनाया। अब इसमें मैंने टू टेबलस्पून यहाँ पे सोया सॉस ऐड किया और वन टेबलस्पून मैंने विनेगर ऐड करके इसको मिक्स कर रही हूँ। इस टाइम में आप लोगों को गैस का जो फ्लेम है उसको हाई हीट में रखना है और इसको जल्दी जल्दी मिक्स करना है। जितना टाइम आपको मिक्स करने में लग जाएगा उसी टाइम में आपका राइस अच्छे से कुक्ड हो जाएगा और सारा जो आपका वेजिटेबल्स है उसका फ्लेवर भी राइस के अंदर आ जाएगा। अब मैं गैस का फ्लेम एकदम स्लो हीट में रख दूँगी और ऊपर से चॉप किया हुआ प्याज का पत्ता डाल दूँगी और इसको कमती आंच में ही इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आप लोगों को अगर वेज friedrice बनाना है, बस अंडा को स्किप कर लीजिए, बन जाएगा वेज friedrice. यहाँ मैंने नॉन वेज का बनाया तो फिर मैंने यहाँ पे एग यूज़ किया। अगर आप लोगों को चिकन का बनाना है तो चिकन फ्राई करके ऊपर से डाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे प्लेट में सर्व कर लूँगी एकदम खिला खिला egg friedrice. आप लोग भी इस रेसिपी को घर पे बनाइए और टेस्ट करिए कैसा बना है। अब इसके साथ अब चिली पनीर या मंचूरियन हो या चिली चिकन ड्राई फ्राई हो, सर्व कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे चिली चिकन ड्राई फ्राई के साथ सर्व किया है। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। चिली चिकन ड्राई फ्राई का भी रेसिपी आप लोगों के साथ ऑलरेडी मैंने शेयर किया है, आप चैनल में जाके देख सकते हैं। और लास्ट में रिक्वेस्ट करूँगी आप सभी को कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए।